नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आज हम भारत में मौलिक कर्तव्यों यानी फंडामेंटल ड्यूटीज़ इन इंडिया के बारे में आप बात करेंगे। इस वीडियो के माध्यम से हम अधिक से अधिक टॉपिक क्लियर करने की कोशिश करेंगे जो कि परीक्षा के माध्यम से काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। तो स्टार्ट करते हैं। मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान में मूल रूप से मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख नहीं था, जबकि संविधान में सरदार स्वर्ण सिंह जयंती की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया। जब मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया उस समय मौलिक कर्तव्यों की संख्या 10 थी, लेकिन छियासी में संशोधन के द्वारा ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया और इसमें तय किया गया कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों के प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना माता-पिता व अभिभावकों का कर्तव्य होगा। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख भाग फोर के क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत किया गया। मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान भारतीय संविधान में सोवियत संघ के संविधान से लिया गया है। संसद के पास अधिकार होता है वह वह और मौलिक कर्तव्यों को जोड़ सकती है या हटा सकती है। ध्यान रहे 1991 से पहले सोवियत संघ था तो उसके बाद लगभग 15 देशों में टूटकर अलग हो गया, जिसका आज प्रमुख हिस्सा है रूस। इसलिए हम कई बार यह भी कहते हैं कि मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान रूस के संविधान से लिया गया है, परंतु 1976 में रूस की जगह सभी देश एक थे और उसे सोवियत संघ के नाम से जाना जाता था। संविधान में मौलिक कर्तव्य कितने हैं? 11 हैं, तो बारी बारी से हम पढ़ेंगे। पहला है यानी प्रथम, प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि किस संविधान का पालन करें तथा संविधान के आदर्शों, राष्ट्रध्वज, राष्ट्रगान का आदर करेंगे। दो, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को अपने हृदय में सजोए रखना चाहिए तथा उनका पालन करना चाहिए। तीन, भारत के सभी नागरिकों का यह कर्तव्य होगा कि वह भारत की एकता, अखंडता और प्रभुता की रक्षा करने में सहायता करें और उसे अक्षुण्ण बनाए रखें। चार, भारत के नागरिकों का यह भी कर्तव्य होगा कि वह देश की रक्षा करें। पाँच, सभी नागरिकों का कर्तव्य होगा कि भारत के सभी लोगों से समरसता की भावना, भाईचारे की भावना का विकास करें। छः, सभी नागरिकों का कर्तव्य है कि वह भारत की सामसिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसको अपनाएं तथा उसका परि परिरक्षण करें। सात, सभी नागरिकों का कर्तव्य होगा कि वे प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करें और उसका संवर्धन करें। आठ, नागरिकों का कर्तव्य है कि वे वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञानार्जन की भावना का विकास करें। नौ, सभी नागरिकों का कर्तव्य होगा कि वह सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें। दस, नागरिकों का कर्तव्य होगा कि व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कृष्ट की ओर बढ़ने की कोशिश करें।
ग्यारह, सभी माता पिता और संरक्षण का यह कर्तव्य होगा कि वह अपने छः से ग्यारह वर्ष के बच्चों हेतु शिक्षा प्रदान करें। तो दोस्तों, आज के भाग में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। ये मौलिक कर्तव्यों की वीडियो थी। अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करें, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो हम चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, हम आपको एक अधिकारी दे, बनने बनने देखना चाहते हैं।